क्लास 9 वाला तो आज के वीडियो में पढ़ने वाले हैं आप सभी के exercise 7.1 के question number 3 का solution question number 3 में में दिया है कि AD and BC are equal perpendicular to a line segment AB ठीक है ये दोनों बराबर हैं और किसके AB के perpendicular है तो हमें show करना है कि CD bisect AB कर रहा है CD जो line है वो AB को bisect कर रहा है हमें ये show करना है का मतलब क्या होता है कि AB को दो equal part में divide कर रहा है तो आधे पहले हम लोग फिगर ड्रॉख कर लेते हैं फिगर हमें कुछ ऐसा दिया गया है ठीक है यह हमारा AB है 90 degree triangle है यह O है और यह DC है ठीक है यह इसके equal है ठीक है तो हमें show कर रहा है कि जो हमारा AB line सब्सक्राइब को bisect कर रहा है तो इंट राइंगल आधे पास दो ट्रेंगल दी ए ओ इंट राइंगल सी बीडिगरी है हमें गीवेन है and यह वह ला एंगल क्या बोलता है यह side BC किसके इकोल है AD किकोल एखे तो पहले तो हम नोट करें कि triangle CBO sorry DAO DAO किसके इकोल है CBO के इस 90 degree गीवेन है ठीक है and हमें दे रख्था है हम क्या कह सकते हैं कि यह वाला अंगल इसके एकोल होगा Vertically Oppositive Angle Angle DOA Angle DOA किसके एकोल हो जाएगा Angle COB के reason होगा Vertically Oppositive Angle. मैंeda Swart Form में ले लिखा हूँ में फूलफ फॉर्म नोट कर लेंगे Vertically Oppositive Angle एंड हमें दियाằ olmें कि ADL 9 किसके इकोल है? BC के. यह हमें क्या अिक lag Д Article 음악 एक लिए अमारा सी बीन होगा वाइँ एए एस इंगल एंगल साइड अंगल एंगल और साइड तो सीपी सीटी में क्या मिलने वाला है कि ऐंग वो इकुल्स टू ओबी वाई कि थी मतलग की कोरिस्पॉंडिंग पार्ट्स आफ का र्ट ट्रेंगल और सरे वरय का सव करना था क तो अबरे वीडियो को अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक कर दें, थैंक यू